वहीं काली चर्ण महराज के विवादत बयान को लेकर महिंत राम सुन्दरदास नाराज हो गए और नाराजगी जाहर करते हुए उन्होंने कहा कि धर्म संसद अपने उद्देश से भटक गया है महा पुर्षों को गाली दी गई है गरिमा के अनुकूल कारिकम नहीं हुआ तो देखिए काली चर्ण महराज ने विवादत बयान दे दिया उन्होंने देश के विवादन के लिए महात्मा गान्दी को जिम्मदार बताया और गोट से को नमस्कार उन्होंने मंच से किया जिसको लेकर अब थोला बवाल यहां पर नजर आता है होता हुआ और इस पर इसी बयान पर महंत राम संदर दास नाराज हो गए उन्होंने कहा कि धर्म संसद अपने उद्देश से भटक गया है महापुर्शों को गाली यहां पर दी गई गरिमा के अनुकूल कारिकम नहीं हुआ तो रायपुर में धर्म संसद का आयोजन किया जा रहा है और तमाम साधू संद एक हक्ता हो रहे हैं सकारिकम के दोरान और उद्देश है धर्म की रक्षा जिसको लेकर काली चर्ण महराज बोल रहे थे अपना बयान दे रहे थे और ये वहीं काली चर्ण महराज हैं जनका कुछ दुनों पहले एक वीडियो काफी वारल हुआ था राज़नी भुपाल के भोचपुर मंदिर में होने शिवतांडव गाया और उससे ये सुर्ख्यों में आए उसके बाद से उनका वीडियो लगातार चर्ण में था और उन्हें राएपुर में भी आमंतरित किया गया धर्म संसत का हिस्सा वो बने और कारिकम को वो समवधत कर रहे थे तब ही उन्होंने ये विवादत बयान दे दिया हम कह सकते हैं उन्होंने देश के विवादन के लिए महात्मा गांधी को जिम्मदार बता दिया अब उन्हें किस परिपेक्ष में ये बाते कहीं हैं ये तो वहीं जानते हैं लेकिन विवादत बयान हमें से जरूर कह सकते हैं और इसी को लेकर बवाल 36 गर्म देखने को मिल रहा है और कालीचन महराज के बयान पर महंत राम सुन्दर दास नाराज हो गए है अपनी प्रतिकरिया देते हुए कहा कि धर्म संसद अपने उद्देश से भटक गया है है